नान दिया है कि हमारे समाज में कुछ पारिवारिक संबंध धीरे-धीरे अद्रिश्व हो रहे हैं। पहले हर बच्चे के माता-पिता के अलावा चाचा, ताउ, बुवा, मामा, मौसी जैसे ठेरों रिष्टेदार हुआ करते थे। लेकिन अब ये सभी मानो विलुक्त प्रजाती होते जा रहे हैं। भारती परिवारों में रक्त के कुल पांच रिष्टे समाप्त होने की कगार पर हैं। एक दो पीड़ी बाद संभवता ये सभी संग्रहाले में सजा दिये जाएंगे। केवल अंकल और आंटी बचेंगे। इसे इस तरह समझा जा सकता है। यदि किसी दमपत्ती के दो पुत्र और दो पुत्री हैं तो उनके सभी पांच रिष्टे यानि ताउ, चाचा, बुवा, मामा और मौसी होंगे। यदि दो पुत्र हैं लेकिन पुत्री एक ही है तो उनकी जो संताने होंगी उनकी कोई मौसी नहीं होंगी। मा के बाद बच्चों की कोई सबसे सगी महिला होती हैं तो वो मौसी ही होती हैं। यदि किसी के एक पुत्र और दो पुत्री हैं, तो चाचा और ताव के रिष्टे नहीं होंगे। यदि एक बेटी और एक बेटा है, तो उनकी संतानों का ना तो कोई चाचा होगा, ना ताव, ना मौसी। यदि एक बेटा या एक बेटी होती है तो वो पूरी तरह से अकेला होगा माता-पिता के बाद उसका कोई रक्त संबंधी नहीं होगा सिंगल चाइल फैमली को उनका निर्णे, तीसरी पीड़ी यानि जिनके वो दादा-दादी होंगे बुरी तरह प्रभावित करेगा इसलिए दमपत्ति को सिंगल चाइल के निर्णय पर गमभीरता से विचार करना चाहिए ये न केवल हमारे बच्चों को एकाकी जीवन जीने को विवश करेगा बलकि हमारी हिंदू परिवार व्यवस्था को भी नश्ट कर देगा परश्विमी देशों में सिंगल चाइल पॉलिसी भारत से पहले आरंब हो गई थी वहाँ पर इसके भायावः परणाम सामने आने लगे हैं ब्रिटिश वेद्वान डेविट सेलबॉन ने एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है इसमें बताया गया है कि परश्विमी समाज पर इसलाम का अधिकार होता जा रहा है और इसका सबसे बड़ा कारण एक शक्तिशाली परिवार व्यवस्था का अभाव है यूरुपी ये देशों में परिवार नाम की संस्था लगभग समाप्त हो चुकी है लोग विवाह करना पसंद नहीं करते समलेंगिक्ता, अवैद संबंद, लिविन रिलेशन जैसी कूरीतियां सामान निबात है उन समाजों में ऐसे बच्चों की संख्या बढ़ती जा रही है जिन्हें नहीं पता होता कि उनके पिता कौन है बुढ़े माता पिता को घर में रखने को कोई तयार नहीं ओल्ड एज होम में उनका बुढ़ापा बीचता है यूरोपीय देशों में आज राजनीतिक दल परिवार को बचाने का वादा अपने चुनावी घोशना पत्र में करने लगे हैं आस्ट्रिलिया में तो फैमली फर्स नाम से एक राजनीतिक दल भी बन गया है पर्श्चमी देशों के समाज शास्यों की सबसे बड़ी चिंता ये है कि परिवार व्यवस्था को कैसे बचाया जाए इस सब के लिए उनके पास यही सुझाव है कि एक से अधिक बच्चे पैदा हो अब यही चुनावती भारती समाज के सामने भी खड़ी होने जा रही है क्या हम समय रहते सतर्क हो पाएंगे या हमारे साथ भी वही होगा जो पर्श्चमी देशों के साथ हो रहा है क्या है